नमस्कार दोस्तों, सभी प्याज के आ, मेरे प्यारे किसान भाइयों, एक रिक्वेस्ट आज की इस वीडियो में आपसे करने वाला हूं कि किस प्रकार हम जो है आ, सरकार की इस आ, जो एक भयानक यहाँ पर एक डिसीजन हुआ था जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा प्रभावित होने वाली है, तो इसके विरोध को लेके हम अपनी उपस्थिति कैसे दर्ज कर सकते हैं, वही कुछ यहाँ पर उपाय मैं आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों अभी वर्तमान समय जो है एक सोशल मीडिया का <clears throat> प्रमुख समय है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सरकारें बना सकता है और सरकारें गिरा सकता है। तो हम यहाँ पर किसी विशेष पार्टी को लेके यहाँ पर आंदोलन नहीं करेंगे, हम किसान हैं और किसान हित की बात करेंगे। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं जो आपको बताने वाला हूँ कि हमें अगर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक्टिव हैं, चाहे ट्विटर हो, फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, तो यहाँ पर आप जो है स्टेटस लगा के या फिर ट्वीट करके, सबसे बेहतरीन तरीका, क्योंकि ऑफिशियल जो प्लेटफॉर्म है वो ट्विटर माना गया है, तो आप ट्विटर पर PMO of India Narendra Modi at the rate पे और at the rate Shivraj and हमारे कृषि मंत्री जी नरेंद्र सिंह तोमर को आप जो है टैग करके यहाँ पर ट्वीट कर सकते हैं। सबसे प्रथम काम ये करना है। इसके बाद हमें फेसबुक पे अभियान चालू करना है। उसके बाद दोस्तों व्हाट्सएप के जरिए आपके जो किसी विशेष पार्टी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो उस ग्रुप में यहाँ पर आप पोस्ट कर सकते हैं और जो है इस मामले को अवगत करा सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों जमीनी स्तर पर हमें ये एक यहाँ पर निर्णय करना है कि जितने भी हमारे जो किसान भाई है प्याज को लेके, विशेषकर जिनके पास अभी प्याज रखा है और आगे जो प्याज की गतिविधियों को लेके जो सक्रिय होने वाले हैं, वो थोड़ा सा अपने प्याज को होल्ड करें, अपने विवेक से निर्णय लें और जो आंदोलन कर रहे हैं उनका सपोर्ट करें। मंडी में जाने से थोड़ा सा बचिएगा, मंडी में आप जाइएगा लेकिन गतिविधियों को देखकर आप आंदोलन में भाग ले सकते हैं, वहां पर चीज़ों को समझ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये सभी किसानों के लिए बहुत ही ज़रूरी हो चुका है यहाँ पर। तो जैसा कि यहाँ पर हम एमपी से बिलोंग करते हैं तो एमपी में लगभग लगभग इंदौर मंडी को पूरा डिसीजन हो चुका है कि बंद रहेगी। रतलाम मंडी जैसा कि मंगलवार को नीलामी कार्य हम बंद रखवाएंगे, इसके बाद उज्जैन का। तो यहाँ पर आपको फोर्स नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा समझिएगा कि आप आ, किस वे में अभी जा रहे हैं। आप अगर माल लेके मंडी जाते हैं तो फिर हमारी यहाँ पर कोई सुनने वाला नहीं है। तो मैं सभी किसान भाइयों से इतना ही कहना चाहूँगा कि आप आंदोलन का सहयोग करें, उसमें भागीदारता बनाए रखिए। आप अगर आ, उसको सफल बनाना चाहते हैं तो आप घर पे भी बैठ सकते हैं, अपने प्याज को होल्ड कर सकते हैं, घर पे भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आप विरोध जता सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको मंडी में नहीं जाना है, मेरा इतना थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट रहेगा इस बार कि आप मंडी में थोड़ी सी अपनी प्याज की फसल को होल्ड करें, ताकि सरकार जो डिसीजन यहाँ पर किया है सरकार ने, सरकार को थोड़ा सा उस पर विचार करना पड़ जाए और कहीं ना कहीं अगर एक्सपोर्ट ड्यूटी कम कर दे या फिर एक्सपोर्ट ड्यूटी ख़त्म कर दे तो बहुत ही अच्छा जो है हमें एक रेट मिल सके और हमारी जो लागत मूल्य है, हमारा जो खर्चा हमने किया है, हमारी जो आर्थिक स्थिति बिगड़ी हुई है वो थोड़ी सी बेहतर हो जाए। तो ये काम अपने को यहाँ पर करना है। आप ट्विटर के जरिए ट्वीट करके भी यहाँ पर आंदोलन कर सकते हैं और सबसे ज़्यादा मात्रा में अगर आप मंडियों में पहुँचेंगे, सड़कों पर पहुँचेंगे तो बहुत ही ज़्यादा जो है प्रभाव इस कारण हमें देखने को मिल सकता है। तो आप मंडी में अगर जाएँ तो यहाँ पर आप हमें जो है फ़ोटोज़ वगैरह टैग कर सकते हैं, फेसबुक पे टैग कर सकते हैं, जिसको हम जो है कि वीडियो में दिखा सकें। सो फिर चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारी जीत होगी, आप सभी की जीत होगी। जय जवान, जय किसान।